प्रोकैस्टिनेशन इन हिंदी फिलंब अच्छा यानि कि कल करते हैं कुछ रिलेट हुआ है कुछ भी काम हो जो करने का मन नहीं कर रहा है बोर हो रहा है यह बहुत जादा बला टास्क है उसको कल करते हैं कल पे डालते हैं यही यही चीज आपके प्रोग्रेस का सबसे बड़ करते हो और हम सब जानते हैं कि टाइम इस इकूल टू मनी जब आप टाइम को न अच्छे से मैनेज कर लेते हो तभी आप प्रोग्रेस की तरफ बड़ते हूं यहां मैं एक चीज क्लेर करता हूं देखिए प्रोग्रेस का मतलब सिर्फ करियर आंबिशन्स या मनी नहीं है ठ किसी से जगडा हुआ आपके किसी चाहने वाले से जगडा हुआ अब आपको थोड़े दिनों में समझ में आया है या कुछ घंटों में समझ में आया है कि यह आपकी गलती है पर क्योंकि आप गिल्ट फील कर रहे हो या फिर शरम फील कर रहे हो या फिर एगो में है आप व सामने वाले के दिमाग में भी ना चीज़े पाइलब करती रहती है कि माल लीजिए ज्यादा अकड है या इगो में बात नहीं कर रहा है या इसकी गलती है फिर भी ये सामने से सॉरी नहीं बोल रहा है आपके दिमाग में क्या चलता है या तो मैं क्यों बात करूं पहले या करते तो तो हुआ क्या कि प्रोकास्टिनेशन ने टाइम किल किया जिस चक्कर में आपकी जो रिलेशन थी उसका प्रोग्रेस कराब हो आपने कोई प्रोग्रेस ही नहीं गया उसमें पर देखें फिगर करने की बात नहीं है प्रोकास्टिनेशन बहुत ही आम चीज है सब में जो यह बाकी बचे 15-10% लोग है वो गॉड लेवल है उन्होंने या तो इस चीज को बहुत अच्छे से हैक कर लिया या उनकी विल पावर इतनी स्ट्रॉंग है वो अपने गोल में इतने जादा फिक्स्ट है कि उन्होंने इस हाबिट को इस इस एनिमी को किसी ना किसी तर को और कमिट अब किस तरीके से करता हूं वीडियो के एंड में मैं आपको बताऊंगा मेरा एक हैक है मैं एक दिन में क्या दो-चार घंटे में ही प्रोक्रास्टिनेशन की सैकल से भार आ जाता हूं वह हैक मैं आपको बताऊंगा बट एक डिस्क्लेमर दे रहा हूं कि यार ये चीज ना एक गंटे की एक दिन की नहीं है ये एक lifelong journey है इसको beat करना इसको हराना ये एक lifelong journey है और यहाँ पर एक चीज़ गौर करने वाली है ये भले ही common है बड़ जो चीज़ common नहीं है वो है winners, winners, successful लोग ये बहुत कम है उसका एक बहुत बड़ा कारण है उनकी बहुत सा लेगा है यहाँ ये keyword important है manage और handle करना देखे procrastination को eradicate करना permanently अपने life से humanly possible नहीं है और उसको manage कर सकते हैं और यही इन winners की successful लोगों की quality होती है कि वो manage कर लेता है पर आच हम लोग lifelong battle की बात नहीं करेंगे हम लोग baby step से शुरू करते हैं मैं या मेरे जैसा कोई भी इनसान आपक उस चीज में train नहीं कर सकता वो आपका अपना खुद का battle है आप कुछ hacks हैं कुछ तरीके हैं या कुछ ऐसी चीज़े हैं जिसे आप उसको अच्छे से manage कर सकते हैं तो आज की वीडियो में हम दो चीज़ देखेंगे एक कि आप procrastinate क्यों करते हैं वाई का एक simple सा answer है एक long answer short वाली बात है हम लोग humans है हम लोग को आराम फर्माना बहुत पसंद है दूसरा कि हम permanently how can we break free from this chain permanently अभी एक दम से एक दिन में दो दिन में possible नहीं है यह एक lifelong journey है कि कह देना it's all about the journey destination तक तो आप पहुंची जाते हो किसी ना किसी तरीके से आप साल भर भी procrastinate कर लो ना उसके बाद भी आप काम करना चालो करो वापस अपने goals की तरफ वापस अपने career की तरफ या जिस भी चीज की तरफ आप work करना चाहते हो progress की तरफ आप पहुंची जाओगे बट यह जो journey है यही सबसे main battle है इसको एक और example से समझते हैं मान लीजे आप आपका कोई टास्क है जिसकी एक deadline है अब क्योंकि वह इतना जादा बड़ा टास्क आपको नजर आ रहा है तो आप ना उसको करने में डीले करते हो आप डिस्ट्राक्ट होते हो आप continuously social media की feeds में endlessly देखते रहते हो धीरे-धीरे pressure build up होता रहता है जैसे जैसे वह deadline पास आती र जादा जो यह stress है ना यह और procrastination एक ही cycle के दो पहलू है stress directly leads to procrastination procrastination directly leads to stress और यह बहुत ही ज्यादा deadly vicious cycle जैसे महाबरत में चकर भी हुदा घुसना तो असान है इसमें निकलना बहुत भारी बढ़ जाता है इस पूरी cycle के ना कुछ results होता है कुछ इसके ना outcomes होते हैं अगर आप इस cycle में first गए stress और procrastination की cycle में first गए तो देखिए सबसे पहले तो आपनी deadlines miss करने लग होगे फिर आप आपको performance गिरने लगेगा फिर आपकी relationships वो strain करने लगेंगे जैसे मैंने पहले example में आपको पताया था इन सबका असर पड़ेगा आपकी physical health पर यहां पे mental health भी मैं add करूंगा इन सबका असर आपकी physical और mental health पर पड़ेगा यह सारी चीज़े ना हम सबको पता है आप अभी सु असल में हम लोग procrastinate करते क्यों हैं सबसे बड़ा important question है कि why why do we procrastinate हम हर चीज कल पे क्यों टालते हैं देखे हर एक इनसान अलग होता है हर किसी के reasons अलग होते हैं चीज़ों को टालने के यहां पे कुछ ऐसी चीज़ों में हम बात करते हैं जो सब के साथ होती है सभी face करते हैं जो एक तरीके से statics है सबसे पहला और सबसे important आता है कोई ऐसा टास्क जो आपको बिल्कोली अच्छा नहीं लगता बोर करता है unpleasant जिसे बोलते हैं हम लोग दूसरा सबसे important होता है fear of failure perfectionism कहते हैं मेरी भी यह problem है कि मैं तब तक किसी चीज़ को implement नहीं कर पाता जब तक वो perfect न रहा है I have worked on myself और मैं perfection की तरफ नहीं जाता हूं that is a very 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 bad habit perfectionism खासकर अगर है आगे किसी वीडियो में बात करेंगे वो चीज़ है वो चीज़ आपको fear of failure की तरफ ले जाती है and this is very dangerous तीसरा आता है lack of motivation कि देखें किसी भी टास्क को या किसी भी गोल तक पहुचने के लेना आपको motivation चाहिए होती है अब motivation हरवा नहीं होती कि बस किसी दिन गए बजार में गए करीद के लेकर आजा motivation खुद में होती है खुद से लानी पड़ती है खुद से काम करता और जब यह नहीं होती है तब आप procrastinate करना चालो करते हैं चौता है कि आप time management नहीं कर पाते हो बहुत लोगों से आपने सुना होगा बहुत लोग आपसे बात कहते होंगी कि you need to manage time time management सबसे important है routine set करते हैं time management करने के लिए और वही चीज़ जब नहीं होती है तो भी हम procrastination की तरफ बढ़ चलते हैं लास्टली और आज के सिनारियो में सबसे important मेरे साब से यह रहेगा distractions बहुत है लाइफ में 5 मिनट होते हैं कि आपका phone notification देने लग जाता है social media में हम लोग इतने जादा इंग्रेव हो बैठे हों है suddenly हमारा phone बचता है हद तुरंत phone की तरफ जाते हैं कि क्या है अभी वीडियो में आपको बोला कि हर एक इनसान का अपना अलग reason होता है procrastinate करने का सबसे important होता है उस why को पहचानना आपका क्या why है मेरे अपने personal अगर one-to-one मैं आपसे बात करूं तो मेरे दो note मैं बहुत काम करता हूं मैं 15-16 गंटे एक stretch में काम कर सकता हूं और मैं अक्सर करता भी हूं दूसरा मैंने आपको बताई दिया perfectionism यह मेरा सबसे बड़ा कारण है failure कर अल्राइट now let's talk about how can we break free from this cycle यह जो stress और clock की cycle है हम इससे break free कैसे कर सकते हैं सबसे पहला है आप अपने trigger identify करिये मेरा जो trigger है वो है perfectionism अगर मैं किसी task में for example किसी script को दो दिन से जादा लगाता हूं तो मैं समझ जाता हूं कि बस तू आप perfectionism की तरफ जा रहा है यहां रुक जा वहीं मैं उसको stop करता हूं and I make do with whatever I have done till now same आपका भी कोई ने कोई trigger होगा उसको identify करिये दूसरा एक बड़े task को छोटे छोटे multiple tasks में divide करिये देखे सबसे बड़ी problem होती है कि आप एक साथ एक बहुत बड़ा task ले लेते हो एंड में होता क्या है कि वो होता ही नहीं अब अगर आप उसको छोटे छोटे task में divide करोगे तो उससे होगा क्या कि उससे करना असान हो जाएगा कहते हैं ना छोटे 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 पार्ट्स में जबाव डिवाइट करते हो छोटे छोटे गोल्स जबाव पचीव करते हो तो एक compounding effect होता है तो वो जो आपको एक बड़ा human गस एकदम मुश्किल टास्क ह ना वो कवर हो जाता है पूर एक्जामपल आपको अगर कोई mountain चड़ना है अगर आप यह expect करोगे कि आपने से exercises नहीं करी है पहले तीन चार में ना आपने कोई walking नहीं करी है ना कुछ करी है आप directly अपने बेट से उठे हो और सीधा चड़ने पहुच गए हो कोई ना कोई mountain या किसी ट्रेक पर गए हो तो आप प्रॉब्लम होगी आप इसको डिवाइड करो जब आपको पता है कि आपको यहां इस ट्रेक पर जाना इस mountain को क्लाइन करना इसको समिट करना तो पहले तो आप walk करना च क्योंकि आप करें ही नहीं पाते हो आपकी बॉड़ी ड्रेंड आउट हो जाती है जब आप इसको ऐसे डिवाइड करते हो ना फाइनली आप उसके समिट तक पहुचते हो तो अच्छा लगता है तीसरी सबसे important चीज़ है जो आपके second point से आती है वो है priority set करना देखे हर टास सेम नहीं होता यह तो आप भी मांते हो हर टास सेम नहीं होता हर टास अपना अपना खुद का अलग इक input मांगता है अब पिछले वाले example में मांटेन वाले example में आप priority से डगर कर दोगे ना कि सबसे पहला है कि मुझे तीन-चार मैंने पहले चलना है इसको आपने जैसी complete करा यह डन होगे आपने टिक लगा दिया आप automatically confident होगे हाँ या अब मैंना चड़ सकता हूं फिर जैसी आप पहले दिन चलना चालो करें आपने 6 गंटे चले पूरा दिन लगाया enjoy करके चलाया आप एक दिन और करीब आ गए उस mountain को submit करने तो आपको और एक्छा लगेगा confidence आए for example एक Excel sheet बनानी है data इकटा कितना है सबसे important है उसमें data कहां से लाओगे फिर उसमें important है कि उसको आप Marshall कैसे करोगे फिर उसमें important है कि आप उसको structure कैसे दोगे अगर आप इन छोड़े-छोड़े tasks को अलग-अलग divide करोगे और उसी हिसाब से input करोगे तो finally जो आपकी sheet बनके न नहां पर priority set करी tasks को अलग-अलग उसमें divide गया अब माल लीजे आप एक procrastination की cycle से अभी-अभी भाहर निकले हो तो आपका motivation level उतना होता नहीं है आपकी आदत छूट चूट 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 चूटी होती है और आपना फिर भी उस state में होती है कि अभी भी आप टाल सकते तो अपने यह जो डेटा इकटा करने का टास्क होड़ा है इसको दो मिनट करो फिर ब्रेक लो फिर दो मिनट करो फिर ब्रेक लो फिर दो मिनट लो फिर दो मिनट लो फिर दो मिनट लो फिर ब्रेक लो यह सिर्फ आठ मिनट है पर यह दो दो मिनट ना सबसे प्रोड़क्टिव इसके बाद पांच मिनिट का ब्रेक ले लिए फिर आप एक घंटा पूरा बैटो फिर आपने पांच मिनिट का ब्रेक ले लिए अब इसमें होता क्या है कि आपका ना धीरी-धीर टाइम बढ़ता है देखें एक्जामबल से समझे बॉड़ी बनाने के लिए जिम जाते हैं ब रानिंग करके भी हो सकती है पर जो भी है आप अगर यह एक्सपेक्ट करोगे ना कि एक मैंने में डोले शोले आगए वो नहीं होता आप पहले दिन जब जाते हो ना आप 15 मिनिट एक साइज नहीं कर पाते हैं बर होता क्या है कोई कारण है कि हर सेट्स हर रेप के बीच में आपका ट्रेनर या फिर जो भी इस फील्ड में है वो एडवाइस करता है ब्रेक स्लो सेम यहीं रूल यहां लगाओ अपने किसी भी काम में लगो तीस मिनिट काम करो ब्रेक लो साट मिनिट काम कर रहा हूं ब्रेक लो पांच वी जो बहुत इंपोर्टन चीज है वह है डिस मेरा फोन बचता रहेगा है ना मैं काम कर रहा हूं कुछ ना कुछ हो रहा है मेरे फोन में मैं उस पर बार बार देखते जा रहा हूं मैं यह वीडियो ही पूरी नहीं कर पाऊंगा इसलिए आप भी अपने डिस्ट्रक्शन को सालेंट करो आजकल सारे फोन में जैन मोड भी होता है डेंडी भी होता है आप कर क्या कहता हूं से डाउन टाइम भी होता है इस बहुत कुछ होती है चीजा आप न उसका यूज करो आप अपने डिस्ट्रक्शन को कम करो सिर्फ फोन या सोशल मीडिया ही डिस्ट्रक्शन मीं होता है मान लीचे आपको अपने दोस्तों से मिलना है और आपको काम भी करना है उस टाइम पर आपको न नो कहना सीखना पड़ेगा आगे किसी वीडियो में इस बारे में भी बात करेंगे पावर और सिंग नो जब आप नो कहना सीख जाओगे ना आप वैसी सक्सेस की तरह बढ़ चुके हो सिक्स्थ चीज जो इसमें आत है आपका माइंड जो है ना वो एक तरीके से ट्यून होना चाहिए उसको इंसेंटिव पसंद रहुसको पसंद रहाम करना पसंद है जब आपने आपने प्रारेड़ाइज कर लिया आपने छोड़े छोड़े टास्ट में डिवाइड कर लिया आपने इस रूल के एसाप से वह चीज़ें कम्प्लीट कर लिए आपने डिस्ट्राक्शनस अठाव दिये आपको अपने आपको रिवाइड देना बनता है बस मैं अपने आपको किस तरीके से रिवाइड गरता हूं मुझे कौफी पीना बहुत पसंद है एक टास्क मेरा कंप्लीट हूआ मैं कौफी पी आएगा कि अपने डॉक के साथ जमीन पे लेड़ने में क्या मज़ा आता है इस तरीके के रिवार्च ना अपने आपको दीजिए आप यह एकस्पेक्ट नहीं कर सकते ही कि कि आप काम करते रहो करते रहो करते रहो आपको उसके बदले कुछ ना मिले गिवन टेक की होती है हर चीज़ चाहिए और रिलेशन्स हो चाहिए आपको खुद का माइंड और हार्ट का कॉमिनेशन लास्टली इसमें है कि आप सपोर्ट सीख करिए अब देखिए यह जरूरी क की हो है देखे मान लीजे आप इन में से कुछ भी चीज निंग पा रहो है ना और इंसान अलग अलग होता है मैं भी बहुत चीजों से गुजरा हूं तो मैं यह तो बोलूंगा नहीं कि यह सब करना एकदम यूँ फटाक का का में फटावट कर सकते हो नहीं होता आपना किसी family member से बात करो आप अपने किसी body close किसी person से बात करो बट ना किसी ना किसी से बात करो अगर आप नहीं कर पा रहे हो talk to them they'll help you out देखें जो आप से प्यार करता है महबत करता है एक चीज दूसरी चीज जिसको आप पैसा देरो किसी काम के लिए वो आपका काम करता ही करता ह है वह आपका भलाई ही चाहता है वह आपके लिए कुछ न कुछ positive ही करता है तो शर्मा उमर और सपोर्ट सीफ करो देखें वीडियो के स्टार्टिंग में मैंने आपको बताया था कि मैं आपको अपना हैक बताऊंगा कि मैं इस procrastination की cycle से बाहर कैसे आता हूं देखें मैं या habits ना रामबान है आपके हर एक प्रोब्लम का वह automation पर डाल देता है आगे एक वीडियो में बनाने वाला हूं habits पर आप देखिएगा सब्सक्राइब करिएगा इस चैनल को तो आपके वह notification आएगा आपको habits बनानी पड़ती तभी आप इस पूरे cycle से break कर सकते हूं चैक कितनी बार भी आपके life में प्रोकासिनेट करो आप उस cycle से हमिशा निकलोगे अगर आपकी कुछ habits है आपके कुछ automation मेरा personally मैं एक morning person हूं मुझे सूरा जुपता हुआ देखना बहुत पसंद है मैं generally सुबह 6 साड़े 6 कभी के बार 5 बजे उड़ता हूं अपने डॉक को ले जाता उसके साथ फिर मैं running भी करता हूं वापस आता हूं नाता हूं नाश्ता करता हूं और साड़े 8-9 बज़े तक अपनी टेबल पर होता हूं यह मेरा जर्नल रूटीन है morning का अब आप लगा लो 6 बज़े से लेके 9 बज़े 3 गंदे का रूटीन है सिर्फ अब जब मैं procrastinate करना चालू करता हूं मैं आलस करना चालू करता हूं मैं कल पे टालना चीज़े चालू करता हूं तो मेरा ना यह रूटीन भी कर जाता है अच्छा ऐसा मेरे साथ होता है कि अगर 10 बज़े के बाद मैं उटू तो मेरा पूरा दिन ही खराब है मेरे को ऐसा लगता है कि पता में द take a day off मैं stress release करता हूं पसीना भाता हूं मुझे क्रिकेट किनला पसंद है या तो मैं नेट्स में जाके प्राक्टिस करता हूं या कोई मैच खेल लेता हूं शाम को चिल करता हूं बट साड़े दस ग्यारा बजे तक मैं सो जाता हूं तो दाट मैं अगले दिन अपना वो रूटीन कर सको जैसे ही मैं अगली सुबा छे बजे उठ जाता हूं अब यह चार दिन ले ले या एक दिन ले ले तो यह सिर्फ उन तीन घंटों की बात है और यह वह हैबिट्स हैं जो मैंने पर्सनली डवलप करी अपने आपको सुधार ने इकले देखें मैं भी एक नॉर्मल इंसान हूं बहुत चीजों से जूजा हूं आप भी जूजते होगे आप अगर इस वीडियो में यहां तक पहुच हो तो आप भी जूज रहे हो मेरी पर्सनल एडवाईस है कि अगर आपको प्रोकास्टिनेशन की सेखिल थोड़नी ह है बिल्ड यहाबट्स सेट्बैक्स आएंगे प्रॉब्लम्स होंगी डी मोटिवेशन होगा स्ट्रेस होगा प्रोकास्टिनेशन होगा बट एक चीज़ हमेशा याद रखना है इसको ना आप समालो यह आपको नहीं समालना चाहिए यह ब्रें शुड भी और माइन शुड बी अंडर यॉर कंट्रोल यह जो स्टाटेजीज मैं आपको बताएं यह जो पॉइंट्स मैं आपको बताएं क्या खासे दिहान अगर आप रखोगे ना और अपने ट्रिगर्स पे और अपने हाबिट्स लोगे तो आप भी सक्सेस्फोल होगे आप भी प्रोग्रेस की हो अपने सजेशन्स मुझे बताएं कि मैं आगया और किन चीजों पर वीडियो बनाऊं अगर यह आपको वीडियो पसंद आई है डू लाइक इट शेर इट सब्सक्राइब करिए इटल हेल्प मी इटल हेल्प मी हेल्प यू सवाइस नेक्स वीडियो में फिर से मिलता है थ यू